हेलो दोस्तों, नमस्कार। Political science learning में आप सभी का स्वागत है। हम लोग indian polity के practice MCQ कर रहे हैं। आज हम लोग Citizenship जो है तो practice MCQ करेंगे। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन है, under the Citizenship Act 1955 by which of the following ways can a person become a citizen of India. तो Citizenship एक्ट जो 1955 है उसमें ऐसे कौन-कौन से तरीके हैं जिसके द्वारा कोई भी सिटीजन जो है तो कोई भी व्यक्ति इंडिया का सिटीजन बन सकता है। तो उसमें छह तरीके, पांच तरीके दिए हुए हैं। ये है by birth, by descent, by registration, by nationalisation नहीं है, राष्ट्रीयकरण के आधार पर नहीं है, बल्कि बाय नेचुरलाइजेशन प्राकृतिक आधार पर है, ठीक ना। और बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी, कोई भी टेरिटरी को अगर भारत में मिलाया जाता है तो उसके द्वारा, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो option number C number option सही होगा, one two three and five number, fourth number यहाँ पर सही नहीं है। तो देख लेते हैं करेक्ट एक्सप्लेनेशंस। तो करेक्ट आंसर होगा आपका सी नंबर ऑप्शन। तो Citizenship एक्ट 1955 है वो प्रिस्क्राइब करता है पांच तरीके के, जिसके द्वारा कोई भी व्यक्ति जो है तो इंडिया की Citizenship को एक्वायर कर सकता है। यह है birth, descent, registration, naturalisation and incorporation of territory. Next question है, which of the following article of the Indian constitution deal with the citizenship in India. तो इनमें से कौन सा जो है तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है जो जो है तो Citizenship से डील करते हैं। तो ये आर्टिकल 5 से 11 तक जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट सेकंड है उसमें 5 से 11 दिए हैं, वो जो है तो डील करता है Citizenship के मैटर से, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो है तो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following years the Citizenship Act 1955 has been amended. जो Citizenship एक्ट 1955 है वो किन किन वर्षों में अमेंड किया गया है इसको? तो 1986 में भी अमेंड किया गया है, 1992 में भी किया गया है, 99, 2003 में और 2005 में, इन सभी ईयर्स में इसको अमेंडमेंट किया गया है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी नंबर ऑप्शन होगा, ठीक ना, 1 2 3 4। तो देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। सी नंबर आपका ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 1955 है, इसको 6 टाइम जो है तो अमेंडमेंट किया गया है। तो किन किन ईयर में किया गया है वो याद रखिएगा, 1986, 1992, 2003, 2005, 2015 और 2019। इन अमेंडमेंट्स के द्वारा रिफाइंड किया गया है principle of the citizenship based on the birth और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को रिफाइन किया है, रिडिफाइन किया गया है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which article of the Constitution of India deal with the rights of citizens of certain person of Indian origin residing outside India? तो इनमें से कौन सा आर्टिकल ऐसा है जो Citizenship के राइट्स को डील करता है जो इंडियन ओरिजिन के हैं लेकिन आउटसाइड इंडिया रहते हैं। तो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल एट है, यानी सी नंबर आपका ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। तो देख लेते हैं कौन सा आर्टिकल जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है फाइव से इलेवन तक है पार्ट थर्ड में, वो किससे डील करते हैं, ठीक ना, पार्ट थर्ड में है, याद रखिएगा ये पार्ट पार्ट सेकंड है, ठीक ना, पार्ट सेकंड है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। तो आर्टिकल फाइव जो है वो citizenship at the commencement of the constitution की बात करता है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू होगा तो उस समय Citizenship कैसे मिलेगी। पार्ट सिक्स आर्टिकल सिक्स जो है तो वो राइट ऑफ द सिटीजन की बात करता है जो उन सर्टेन पर्सन्स की जो इंडिया माइग्रेट कर गए हैं इंडिया को पाकिस्तान से, यानी पाकिस्तान से भारत आए हैं, उनके बारे राइट्स के बारे में बात करता है। वहीं आर्टिकल सेवन जो है वो बात करता है राइट ऑफ सर्टेन माइग्रेंट जो पाकिस्तान चले गए हैं उनके राइट्स की बात करता है। फिर आर्टिकल एट जो है वो right of citizenship of certain person Indian origin जो है और वो आउटसाइड इंडिया रह रहे हैं, तो यही पूछा गया था, तो आर्टिकल एट होगा, ठीक है ना। आर्टिकल जो नाइन है वो बात करता है persons voluntary acquiring citizenship of foreign nation states not be a citizen, यानी कोई भी अगर व्यक्ति है जो सिटीजन है, भारत का नागरिक है, वो किसी फॉरेन की जो Citizenship ले लेता है तो भारत का नागरिक नहीं रहेगा, वॉलंटरी अगर एक्वाइजेशन करता है किसी कंट्री की Citizenship, तो ये आर्टिकल नाइन में दिया है। आर्टिकल टेन जो है वो continuance of the right of the citizenship की बात करता है, जो Citizenship है भारत के उनके जो राइट्स होंगे वो कंटिन्यू कंटिन्यू बने रहेंगे, ठीक है, उसको एबोलिश नहीं किया जाएगा, समाप्त नहीं किया जाएगा। और आर्टिकल जो इलेवन है वो बात करता है पार्लियामेंट के बारे की पावर की बात करता है कि वो रेगुलेट करेगा right of citizenship by law के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, आपको इनको कंसीडर करना है और पता करना है कि स्टेटमेंट करेक्ट है कि नहीं। A person who was born on 26 January 1951 in Rangoon, एक व्यक्ति है जो 26 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को रंगून में पैदा होता है। Whose father was a citizen of India by birth at the time of his birth, जिसके पिता जो होते उसके बर्थ के समय सिटीजन थे, इंडिया के नागरिक थे। Is deemed to be Indian citizen by descent, तो ये इंडियन सिटीजन सिटीजन माना जाएगा। ये करेक्ट स्टेटमेंट है फर्स्ट, ठीक ना। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, a person who was born on first July 1988 in Itanagar, एक व्यक्ति जो फर्स्ट जुलाई 1988 को ईटानगर में पैदा होता है, जिसकी whose mothers is a citizen of India at the time of his birth, जिसकी माता जो हो तो उसके जन्म के समय भारत की नागरिक होती हैं, but the father was not, लेकिन फादर पिता जो हो तो उसके नागरिक नहीं होते, is deemed to be a citizen of India by birth, तो बर्थ के अनुसार वो सिटीजन माना जाएगा इंडिया का। यहाँ ये भी स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, तो यहाँ पर आपका दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, यानी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा C number, both one and two option statement are correct, ठीक है। तो देख लेते हैं तो बाय बर्थ कैसे कोई भी व्यक्ति इंडिया का सिटीजन होता है। तो कोई पर्सन अगर बॉर्न करता है इंडिया में आफ्टर 26 जनवरी 1950 या उसके बाद और 1 जुलाई 1987 या उसके, उससे पहले, 1 जुलाई 1987 से पहले, तो वो उसको बर्थ बाय बर्थ जो है तो इंडिया का सिटीजन माना जाएगा। उसके पेरेंट्स की क्या नेशनलिटी है इसके इरिस्पेक्टिव ध्यान नहीं दिया जाएगा। लेकिन कोई पर्सन अगर बॉर्न होता है इंडिया में आफ्टर जुलाई 1 जुलाई 1987 को, तो कंसीडर किया जाएगा इंडियन सिटीजन, या फिर उसके कोई भी पेरेंट्स, माता या पिता में से कोई भी पेरेंट्स इंडिया के सिटीजन होने चाहिए उसके बर्थ के टाइम, तो वो माना जाए। तो यही दोनों कंडीशंस पहले आप स्टेटमेंट में ये दिए थे, दूसरे स्टेटमेंट में ये, ये दोनों स्टेटमेंट के आधार पर करेक्ट होगा। थर्ड कंडीशन क्या है बाय बर्थ के अनुसार, कोई भी पर्सन इंडिया में बॉर्न होता है आफ्टर दिसंबर 3 2004 के, तो इंडियन सिटीजनशिप कंसीडर किया जाएगा जब बोथ उसके उनके दोनों पेरेंट्स जो हो तो सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए, या कोई एक पेरेंट्स इंडिया सिटीजन होना चाहिए और दूसरा जो हो तो इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए उसके बर्थ के समय, तो वो इंडियन का सिटीजन, इंडिया का सिटीजन माना जाएगा, भारत का नागरिक माना जाएगा बाय बर्थ के अनुसार, ठीक ना। साथ साथ यहाँ इसमें इस, ये कंडीशन भी दी हुई है कि अगर किसी का फॉरेनर डिप्लोमेट का चिल्ड्रन है जो पोस्टेड है इंडिया में डिप्लोमेट, या कोई एनिमी अलायंस है, तो उस, वो जो हो तो बाय बर्थ जो हो तो इंडिया का सिटीजनशिप एक्वायर नहीं कर सकता। तो ये यहाँ पर तरीके दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one among the following has the power to regulate the right of citizen in India. तो यहाँ पर किसके पास जो है तो पावर दी गई है रेगुलेट करने के, राइट ऑफ जो इंडियन भारतीय नागरिकों के अधिकार हैं उसको रेगुलेट करने का। तो आर्टिकल 11 जो है, अनुच्छेद 11 जो है तो उसमें पार्लियामेंट को ये पावर दी गई है, तो वो रेगुलेट करेगा right of citizen in India. Next question है, यहाँ पर आपको दो लिस्ट दी हुई है, एक लिस्ट में प्रोविजंस दिए हुए हैं जो Citizenship से संबंधित हैं और दूसरे लिस्ट में उनके आर्टिकल्स दिए हैं, तो आपको इनको करेक्टली मैच कराना है। तो देख लेते हैं, right of citizenship of certain person who migrated to India from Pakistan, जो पाकिस्तान से इंडिया आए हैं उसके जो राइट्स की बात, बात करता है वो बात की गई है आर्टिकल 9 में, ठीक ना, आर्ट, सॉरी आर्टिकल 6 में की गई। तो यहाँ पर आपका आर्टिकल जो हो तो फर्स्ट का जो है तो थर्ड नंबर होगा, आर्टिकल 6 में की गई है। Person voluntary acquiring citizenship of foreign state not by not to be a citizen, ये जो है तो आर्टिकल 9 में दिया गया है। कोई भी व्यक्ति फॉरेन स्टेट की सिटीजनशिप ले लेता है तो वो इंडिया का सिटीजन नहीं रहेगा, ये आर्टिकल 9 में दिया है। Citizenship at the commencement of the constitution, ये आर्टिकल 5 में दिया है, फर्स्ट जो आर्टिकल है सिटीजनशिप का यानी आर्टिकल 5। और right of citizen of certain migrant to Pakistan, जो पाकिस्तान माइग्रेंट किए गए हैं उनके अधिकारों को आर्टिकल 7 में दिया गया है। तो यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए का थर्ड, बी का फिफ्थ और सी का 1, डी का 2, यानी डी नंबर जो आपका ऑप्शन है वो यहाँ पर आपका करेक्ट होगा, ठीक ना। तो ये हम लोग देख ही चुके हैं किस आर्टिकल में क्या सब्जेक्ट दिया गया है, ठीक ना। आर्टिकल 8 होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी यहाँ पर जो आपका ऑप्शन होगा डी नंबर होगा, ठीक ना, ऑप्शन डी होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Citizenship Act 1955 by which of the following ways can a person lose citizenship of India. तो Citizenship ऑफ इंडिया जो है किस तरह से लूज कर सकता है कोई भी व्यक्ति, आर्टिकल Citizenship एक्ट 1955 के तहत। तो यहाँ पर उसमें तीन तरीके दिए हैं, by renunciation, by termination and by deprivation. यहाँ पर आपका सी नंबर ऑप्शन सही होगा, यानी वन टू थ्री तीनों। तो Citizenship एक्ट जो 1955 है उसमें तीन तरीके बताए गए हैं कोई भी व्यक्ति भारत की नागरिकता कैसे खो सकता है, वो है रिनंसिएशन, टर्मिनेशन एंड डिप्रिवेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हैं, आपको इन्हें पता करना है कि करेक्ट है कि नहीं, तो आप कौन से करेक्ट है उसको आपको चूज करना है, ठीक ना। Originally the Citizenship Act 1955 also provided for the Commonwealth citizenship. तो कॉमनवेल्थ Citizenship का कॉन्सेप्ट दिया गया था जो Citizenship एक्ट 1955 था, तो ये करेक्ट है, ठीक है। The provision of the Commonwealth Commonwealth citizenship was repealed by the Citizenship Amendment Act 2005। तो 2005 के द्वारा नहीं अमेंड किया गया था, बल्कि 2003 के द्वारा इसको रिपील किया गया था, जो कॉमनवेल्थ Citizenship का कॉन्सेप्ट है, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो फर्स्ट नंबर ऑप्शन होगा, यानी ओनली वन स्टेटमेंट जो है तो करेक्ट है, ठीक ना। तो Citizenship अमेंडमेंट Citizenship एक्ट जो 1955 आया था उसमें जो है तो एक्विजिशन और लॉस ऑफ Citizenship के बारे में बात की गई है जब कॉन्स्टिट्यूशन कमेंसमेंट हुआ था, ठीक ना। तो ओरिजिनली जो Citizenship एक्ट 1955 था उसमें प्रोवाइड किया गया था कॉमनवेल्थ Citizenship को भी, ठीक, लेकिन इसको रिपील कर दिया गया था Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 2003 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which part of the constitution detail of citizenship are mentioned. तो इनमें से कौन से जो है तो पार्ट में, भारतीय संविधान के पार्ट में Citizenship के बारे में मेंशन है, तो वो पार्ट सेकंड है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट जो सेकंड है वो उसमें आर्टिकल 5 से लेके 11 तक उसमें जो है तो Citizenship के बारे में दिया गया है, ठीक। तो धन्यवाद दोस्तों, ये हमारा था Citizenship पर एमसीक्यू, practice MCQ. यह वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो इस तरह की वीडियोज हैं वो आपको मिलती रहें। धन्यवाद।